हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel student Panti में। दोस्तों मैं हूं डीके निषाद और मैंने किया है तीन बार नेट क्वालिफाई हिस्ट्री से। तो अगर आप भी हिस्ट्री से नेट क्वालिफाई करना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़रूर लास्ट तक देखिएगा। अगर आप नेट जून 2019 में एग्ज़ाम दे रहे हैं नेट का, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद हो सकता है। इस वीडियो में हम बात करेंगे मध्यकालीन भारत से संबंधित पुस्तकों के बारे में, ठीक है। तो हर एग्ज़ाम में दो तीन चार ऐसे प्रश्न होते हैं जो कि मध्यकालीन भारत के पुस्तक दिया जाता है और उसके राइटर का नाम मिलान करने वाला होता है या डायरेक्ट राइटर का नाम पूछ दिया जाता है। तो वो मैं एक कलेक्ट करके रखा हुआ हूँ। अगर आप दिसंबर 2013 से ऊपर की तरफ बढ़िएगा तो जो भी मैं अभी क्वेश्चन बताऊंगा वो सारी आपको बुक में मिलती जाएगी, ठीक है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलती है। तो चलिए सबसे पहले ये समझ लीजिए कि मध्यकालीन भारत से संबंधित पुस्तक और उसका जो राइटर का नाम है वो किस प्रकार से पूछा जाता है। तो यह है दिसंबर 2013 हिस्ट्री के पेपर नेट में जो पूछा गया है क्वेश्चन वो, ठीक है। तो सूची वन को सूची टू से मिलान करना है, ठीक है। सूची वन में साहित्यिक रचना है और सूची टू में है लेखक का नाम। तो इस प्रकार से आपको लेखक का नाम मिलान करना है, ठीक है। तो ये दिया हुआ है और ऑप्शन नीचे दिया हुआ है। तो इस प्रकार से आप जब देखिएगा तो इसका जो आंसर होगा आदाब उल हब्र बा अल सुजात। देखिए ये जो है अरबी फारसी में लिखा हुआ है तो थोड़ा जो है आ, स्पेलिंग बोलने में आ, दिक्कत हो सकती है, तो आप लोग मैनेज कीजिएगा, ठीक है। तो आदाब उल हब्र बा अल सुजात ये जो पुस्तक लिखी है वो लिखा है फ़क ए मुदवीर ने, ठीक है। ये मिलान करने वाला है। इसी प्रकार से तबकात ए नासिरी लिखा है मिन्हाज सिराज ने। तारीख़ ए जहानुशा ये जो है अत्ता मलिक जुवैनी लिखा है और तारीख़ ए फिरोज शाही जियाउद्दीन बर्नी। तो इस प्रकार से आपको बुक का नाम और राइटर का नाम याद करना होगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। ये प्रश्न है आ, पेपर थ्री इतिहास का जून 2014 का है, ठीक है। जब आप जून 2014 का पेपर देखिएगा पेपर थ्री, तो उसमें ये प्रश्न आपको मिलेगा। देखिए यहाँ पे पूछा गया है तारीख़ ए फिरोज शाही किसके द्वारा लिखी गई है, तो आंसर हो जाएगा बी जियाउद्दीन बर्नी तथा शम्स ए सिराज अफीक, ये दोनों ने मिलके तारीख फिरोज शाही लिखा है, ठीक है। तो इस प्रकार से भी प्रश्न पूछा जाता है, मिलान करने वाला या फिर डायरेक्ट किसने लिखी है ये पूछा गया है। अब देखिए जून 2014 में ही पेपर थ्री में ही पूछा गया, मतलब पहला इससे पहले जो बताया वो भी पेपर थ्री में और जून 2014 में ही, ये भी 2014 का ही प्रश्न है, ठीक है। इसमें ऐतिहासिक ग्रंथ है और इस तरफ लेखक है, तो इसमें भी क्या करना है, मिलान करने से संबंधित है। तो मैंने मिलान पहले ही कर रखा है। तो शाहजहां नामा लिखा है इनायत खान, नुस्खा ए दिलकुशा दिलकुशा ये भीमसेन ने लिखा है। पादशाह नामा अब्दुल हमीद लाहौरी और आलमगीर नामा मोहम्मद काजिम। तो इस प्रकार से जब मिलान कीजिएगा तो आंसर आ जाएगा ए। ठीक है, आगे देख लेते हैं और भी कई प्रकार से प्रश्न आता है। देखिए दिसंबर 2014 का है ये नेट का प्रश्न, उसमें है कि कौन सुमिलित नहीं है, मतलब इस तरफ बुक का नाम दिया हुआ है और इस तरफ जो है आ, राइटर का नाम दिया गया है और इसमें पूछा गया है कि इसमें कौन सा सुमिलित नहीं है। तो इस प्रकार से भी प्रश्न पूछा जाता है। जैसे ए जो है तबकात ए अकबरी निजामुद्दीन अहमद, ये इसी ने लिखा है इसलिए ये सही है। ठीक है, शाहजहाँ नामा इनायत खान ने लिखा है तो ये भी सही है। उसके बाद बहारिस्तान ए गैबी मिर्ज़ा हैदर दोगालत, ये जो है गलत है। ये बहारिस्तान ए गैबी जो है वो मिर्ज़ा नाथन ने लिखा है, जबकि यहाँ पे लिखा हुआ है मिर्ज़ा हैदर दोगलात, तो ये गलत है। तो इसका आंसर होगा क्या, सी। उसके बाद नुस्खा ए दिलकुशा भीमसेन ने लिखा है। आप एक चीज़ ध्यान दिए होंगे अभी जस्ट, शाहजहाँ नामा और नुस्खा ए दिलकुशा ये जो है आपने अभी जस्ट ऊपर देखा है। ठीक है, मैं ऊपर दिखा रहा हूँ, है ना, शाहजहाँ नामा इनायत खान ने और नुस्खा ए दिलकुशा भीमसेन ने। तो आप समझ गए होंगे यहाँ कि जब जून 2014 में पेपर थ्री में मिलान करने वाला पूछा गया है और उसी बुक का नाम देख रहे हैं, शाहजहाँ नामा और नुस्खा ए दिलकुशा भीमसेन और शाहजहाँ नामा इनायत खान, और यही चीज़ जो है जब दिसंबर में नेट हुआ एग्ज़ाम तो उसमें क्या कर दिया, सुमेलित नहीं वाला में पूछा गया है। तो हो सकता है कि जहाँ पे सुमेलित नहीं है वो इस प्रकार से पूछ सकता है। तो आप अगर वहाँ पे याद कर लीजिएगा, मान लीजिए कि जून 2014 वाला अगर याद कर लें तो क्या ये जून दिसंबर 2014 वाला बन जाता है ना। शाहजहाँ नामा तो आपको याद हो जाता कि इनायत खान ने लिखा है। ठीक है, उसके बाद नुस्खा ए दिलकुशा आपको याद था कि भीम से, आप ए और सी में कंफ्यूज होते। तो वो भी जो है आगे जो भी जो सब मैं बुक का नाम बता रहा हूँ और उसका राइटर का नाम मैं पूरे एक पेज में लिख रखा हूँ, दो तीन पेज है, वो मैं अभी दे रहा हूँ। ठीक है, तो इस प्रकार से प्रश्न आता है। आप किस प्रकार से एग्ज़ाम में प्रश्न आता है उसको ध्यान में रखिए, आप ज़रूर सफल होइएगा। ठीक है, मैं जब तैयारी कर रहा था तो इन सब चीज़ों को ध्यान में दे दिया कि बार बार जो है मध्यकालीन भारत के संबंधित पुस्तक का नाम पूछ रहा है, सुमेलित नहीं है, इस प्रकार से पूछा जा रहा है। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद देखिए एक और है, सुमेलित नहीं है, फिर से पूछ दिया गया है सुमेलित नहीं है, और इसका आंसर होगा बी, मासिर उल उमरा। यहाँ पे अबुल कासिम नमकीन दिया हुआ है, जबकि ये गलत है। मासिर उल उमरा जो है ये बुक लिखा है शमशम उद्दौला शाह नवाज खां, तो ये एक गलत है। मैं लिस्ट दे दूंगा, आप लोग टेंशन मत लें, बाकी ये सब जो है सही है। ठीक है, इस प्रकार से प्रश्न आ रहा है। उसके बाद एक और देख लीजिए। ठीक है, बस लास्ट है।
कौन सी पुस्तक अमीर खुसरो की नहीं है? ये है दिसंबर 2018, दिसंबर नहीं सॉरी जुलाई 2018 का होगा ये प्रश्न। कौन सी पुस्तक अमीर खुसरो की रचना नहीं है? तो इसका जो आंसर होगा वो बी होगा, गुनियात अल मुनया। ये पुस्तक जो है वो लिखी है, मैं बता रहा हूँ, मुल्ला दाऊद ने, ठीक है। तो बाकी तीनों पुस्तक जो है वो अमीर खुसरो का। तो अब तो आप समझ गए होंगे कि किस प्रकार से जो है मध्यकालीन भारतीय इतिहास का जो है पुस्तक और उसके राइटर का नाम से संबंधित क्वेश्चन नेट में किस प्रकार से पूछा जाता है। मैं एक बार फिर से बोल रहा हूँ कि दो तीन प्रश्न इस बार भी आएंगे। अगर आप ये वीडियो पूरा अच्छा से देख के पूरा लिख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, तो मैं गारंटी देता हूँ कि आपका दो से तीन मार्क्स ज़रूर आ जाएगा। दो तीन प्रश्न आप सही कर पाएंगे, ठीक है। तो ज़रूर लिख लीजिएगा, मैं फिर से बोल रहा हूँ, ज़रूर लिख के याद कर लीजिएगा। मेरा एक्सपीरियंस रहा है, मैंने तीन तीन बार नेट क्वालिफाई किया है और मैंने इन सब चीज़ों को ध्यान में रखा है, इसलिए मैं बता रहा हूँ कि कुछ वीडियो मैं अपलोड करूँगा, बस ज़्यादा नहीं करूँगा, लेकिन इतना है कि अगर उतना आप अगर वीडियो देख देख लीजिएगा, अच्छे से याद कर लीजिएगा, तो ज़रूर है आपका 20 से 25 प्रश्न 10-12 वीडियो मैं अपलोड करूँगा, उसमें आपका 20 से 25 या फिर 30 प्रश्न भी सही होने की संभावना है। इसलिए मेरा एक एक वीडियो जो मैं dose history dose one two three करके ला लेके आ रहा हूँ, वो सारी वीडियो देखिएगा, ठीक है। मैंने प्ले लिस्ट बना रखा है, वहाँ से आप देख सकते हैं। मेरे यूट्यूब चैनल में जाइए, वहाँ पे मेरा प्ले लिस्ट है, वहाँ से आप मेरा वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। चलिए मैं बता देता हूँ कि आपको मेरा वीडियो कैसे मिलेगा और कैसे आप देख पाइएगा। यूट्यूब में जाइएगा और सर्च कीजिएगा Student Panti, आपको इस प्रकार से खुल के आएगा। यहाँ पे नब्बे वीडियो है मेरा और ये मेरा आइकॉन है, ठीक है, Student Panti का। अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो लाल बटन पे यहाँ पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और जब यहाँ पे यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो आपको इस प्रकार से आएगा। नीचे जाइएगा और मेरा प्लेलिस्ट है, ठीक है, नेट जेआरएफ हिस्ट्री करके यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। अभी तक मैंने चार वीडियो अपलोड किया है, जिसमें पहला वीडियो है best books for history NET JRF, ये आप देख सकते हैं, ठीक ठीक है। इसमें मैंने बताया है कि मैंने तीन बार कैसे नेट क्वालिफाई किया है। और बुक जो है वो तीन पढ़ना बुक है, वो है N C R T old N C R T history old N C R T eleventh और ट्वेल्थ की तीन बुकें हैं, वो पढ़ना है आपको। अगर आपको ये बुक चाहिए तो मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, बहत्तर पाँच सौ चालीस उनचास जीरो बहत्तर, ठीक है, बहत्तर पाँच सौ चालीस उनचास जीरो बहत्तर। ये तीन बुक पढ़िए और आपका हो जाएगा नेट। इसके अलावा आपको क्या करना है, मेरा वीडियो देखना है और क्वेश्चन पेपर जो है प्रीवियस है वो सॉल्व करना है। मतलब आपको तीन चीज़ें करनी है। एक तो ओल्ड एन सी ई आर टी की बुक मंगवा लीजिए, ठीक है, उसी से प्रश्न आता है। दूसरा, मेरा वीडियो देखिए और तीसरा क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कीजिए previous year का। ये वीडियो ज़रूर देखिएगा, मैं बता रहा हूँ ये जो वीडियो है वो ज़रूर देखिएगा अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे हैं तो। जो लोग देख रखे हैं तो उनके लिए तो थैंक्स है, ठीक है। उसके बाद जब नीचे आइएगा तो डोज वन करके प्राचीन कालीन स्थल से बार बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन है। उसके बाद है डोज टू में आ, मंदिर से संबंधित पूछे जाने वाले प्रश्न, मतलब ये वो कलेक्ट किया हुआ चीज़ है जो कि बार बार पूछा जाता है और मैं उसी चीज़ को आप लोग को दे रहा हूँ, ठीक है। तो आप मेरे चैनल पर बने रहें और अपनी नेट की तैयारी को आगे बढ़ाते रहें, ठीक है। तो चलिए अब हम मध्यकालीन भारत से संबंधित पुस्तक और उसका जो राइटर है उसके बारे में बता देते हैं। और ये जो है जब मैं तैयारी कर रहा था उस दौरान मैंने लिखा था, ठीक है। तो मध्यकालीन भारत से संबंधित पुस्तकें हैं और नाम है, इसको आप लिख लीजिएगा और अच्छे से याद कर लीजिएगा। दो तीन प्रश्न आपकी संभावना है सही होने की अगर आप इसे याद कर लिए तो, ठीक है। आ, मैं इसे स्क्रॉल करके ऊपर कर रहा हूँ, बोलूँगा नहीं, थोड़ा ये जो है अरबी फारसी भाषा में लिखा हुआ है तो बोलने में भी प्रॉब्लम होगी, ठीक है। तो आप लोग क्या कीजिएगा, इसे लिख के याद कर लीजिएगा, ठीक है। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर लीजिएगा और अगर कुछ पूछनी हो तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। मेरा व्हाट्सएप नंबर है बहत्तर पाँच सौ चालीस उनचास जीरो बहत्तर, आप यहाँ भी मैसेज कर सकते हैं हमें, ठीक है, कुछ कुछ भी पूछनी हो तो, ओके। अब मैं आ, बोलूँगा नहीं, सिर्फ स्क्रॉल कर रहा हूँ, आप लोग देखते रहें, ठीक।